तुम अपना नाम अपने से बताओ।
पता नहीं साहब कैसे चेकिंग करें मैं अभी
अपना नाम बताओ तुम।
मेरा नाम कासिफ है।
आया उससे पहले आ गए।
क्या करते हो?
मैं अकाउंट्स का काम करता हूँ।
घर?
अपना आईडी दिखाओ।
आईडी दिखाओ।
आईडी मेरी घर
आईडी नहीं तुम्हारे पास?
समय मैं दिखा एड्रेस बता देता हूँ अपना।
सर नाम बता दिए।
बताओ।
संजय नगर ई तीन सौ सत्रह गाजियाबाद।
ठीक है।
नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। आज हम बात करने वाले हैं यति स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी के ऊपर एक बार फिर से हमले की कोशिश करते हुए दो लोगों के पकड़े जाने के ऊपर। इन लोगों में प्रमुखता एक व्यक्ति का नाम है काशिफ और दूसरे व्यक्ति ने जो अपना नाम बताया है वो भी झूठा है। बाद में जांच में पता पड़ा है कि इस व्यक्ति ने भी इस्लाम में कन्वर्जन कर लिया था और इसका नाम भी मोहम्मद ही हो चुका है और उसकी वजह है कि कासिफ की बहन से इस व्यक्ति की शादी हो चुकी है। लेकिन इस तरीके के लोग अपने नाम अभी भी हिंदू रखे हुए हैं ताकि इन लोगों को मंदिरों में इस प्रकार से एंट्री मिल जाए। आप लोगों को भी पता है कि यति स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी ने जब से इस्लाम के ऊपर सीधी सीधी बातचीत करनी शुरू की है, वो लगातार उन लोगों के टारगेट पर हैं। यही नहीं, पश्चिम बंगाल से काफ़ी सारे संगठनों ने उनके खिलाफ काफ़ी सारे फतवे भी दिए। दिल्ली में अमानतुल्लाह खान ने एफआईआर दर्ज कराई और उनके विषय में बहुत सारे कटु शब्द भी कहे। इसके अलावा पूरे भारतवर्ष से उनके सरतन से जुदा करने के नारे भी लगाए गए। लाखों की भीड़ जुटा करके हिंदुओं के अंदर खौफ का माहौल पैदा करने की काफ़ी कोशिशें भी की गई, जिसके बावजूद किसी भी राज्य की सरकार ने उसके ऊपर कोई भी फैसला अभी तक नहीं लिया। कोविड के जितने भी नियम थे उनकी धज्जियां उड़ाते हुए इन लोगों ने हुजूम जुटाया, नफरत उगली, यहाँ तक कि हमारे संत के प्रति उन्होंने अपशब्दों का भी प्रयोग किया, लेकिन किसी ने भी अभी तक उसके खिलाफ कोई भी एफआईआर दर्ज नहीं कराई थी। इसके साथ ही साथ पाकिस्तान संबंधित आतंकवादी संगठन के एक व्यक्ति की गिरफ्तारी इस बात का सबूत देती है कि पाकिस्तान ही नहीं बल्कि भारतवर्ष के मोमिन भी स्वामी जी की हत्या के पीछे लगे हुए हैं। उनका स्लीपर सेल अभी भी कार्यरत है कि यति स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी की हत्या किस प्रकार से की जाए। इसके हमें दो तीन चीज़ें बहुत ही स्पष्ट हो जाती हैं। आप इस्लाम पर यदि कोई भी सवाल उठाते हैं तो उन लोगों के पास में कोई भी उसका सीधा सीधा जवाब होता ही नहीं है। ना ही अभी तक किसी ने भी उसका बारे में कोई जवाब दिया है और ना ही वो दे पाएंगे। इस वजह से उन लोगों ने एक ही निर्णय लिया है और वो है कि हर आवाज़ को दबा दिया जाए। ये वही कौम है जो ये कहती है कि हमने छप्पन देशों में केवल शांति का पैगाम फैला करके ही अपना प्रचार और प्रसार किया है, जबकि तत्कालीन समय में हम जितनी भी चीज़ें देख रहे हैं, चाहे वो कमलेश तिवारी जी हों या स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी के ऊपर होने वाले ये हमलों की तैयारियां हों, इन सबसे हमें यही पता लगता है कि इनके पास में केवल और केवल हिंदुओं, गैर मुसलमानों की आवाज़ दबाने के अलावा कोई भी तरीका नहीं था।
और इसी तरीके से इसी डर और खौफ के माहौल को पैदा करके ही इन लोगों ने इस्लाम का प्रचार प्रसार किया है। कमलेश तिवारी जी की हत्या पर भी यही चीज़ सामने आई थी कि वो लोग उनकी गर्दन को पूरी तरीके से धड़ से अलग करके ले जाना चाहते थे ताकि खौफ का माहौल पैदा किया जा सके, ये दिखा करके कि हमने किस प्रकार से उनकी गर्दन को अलग कर दिया है। और यही माहौल अभी भी पैदा किया जाने की कोशिश में है। कासिफ के बैग से जिस प्रकार से सर्जिकल ब्लेड्स मिले, साइनाइड मिला, क्लोरोफार्म मिला, और वो भी तब जबकि बाहर उन्होंने अपने नाम हिंदू बताए, छद्म नाम से वो अंदर घुसे, अंदर घुस करके उस समय पर जिस समय पर कि यति स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी अपने यज्ञ से उठ जाते हैं, उस समय पर उन्होंने मंदिर के अंदर एंट्री ली हिंदू नाम बता करके। ये बिल्कुल जस्ट वही तरीका है जिस प्रकार से कमलेश तिवारी जी की हत्या की गई थी, बिल्कुल जस्ट वही तरीका था। झूठे नाम लेकर के, फेक आईडी बना करके अंदर घुसना, उसके बाद में उस तरीके से वार किया जाए ताकि किसी को कुछ भी पता ही ना लगे। मान लीजिए कि अगर इन लोगों की पहुंच रसोई घर तक पहुंच जाती और वहां पर वो भोजन में किसी प्रकार से साइनाइड मिला देते तो वहां पर कितने सारे लोगों की मृत्यु हो सकती थी। लेकिन इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो सामने आई है वो आई है पुलिस की लापरवाही। अर्थात कहने का अर्थ ये है कि जब वो लोग अंदर घुस गए और उनके बैग की कोई भी चेकिंग गेट पर नहीं हुई, तो अंदर जो उनकी खुद का सुरक्षा कवच है वहां पर जा कर के ये सारे के सारे चीज़ें सामने आई कि उनके पास में सर्जिकल ब्लेड भी है, साइनाइड भी है और उनके पास में क्लोरोफार्म इत्यादि सारी चीज़ें थी। यानी कि पूरी तरीके से तैयारी के साथ में वो मंदिर के अंदर घुसे थे। इससे हमें क्या पता लगता है? पता यही लगता है कि जिस प्रकार से स्वामी जी की हत्या के इस प्रयास के बावजूद, उनके पकड़े जाने के बावजूद सोशल मीडिया पूरी तरीके से शांत है, किसी ने अभी तक कोई भी आवाज़ नहीं उठाई है। इससे हमें यही पता लगता है कि हम अब अपने संत समाज के प्रति इतने ज़्यादा उदासीन हो चुके हैं और सिर्फ और सिर्फ हमने रोना पीटना तभी आता है जब उनके साथ में कोई भी अप्रिय घटना हो जाती है। अभी भी लोग दूसरे मुद्दों की तरफ अपने ध्यान को भटकाए हुए हैं। जिस प्रकार से आपने देखा कि यति स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी के ऊपर अनर्गल आरोप पहले भी लगे जब आसिफ की पिटाई का मामला आया, लेकिन अब मस्जिद के अंदर जाकर के एक लड़की जो 12 साल की थी पानी पीने के लिए जो पहुंची थी उसके साथ में दुष्कर्म हो गया। उसके बाद अभी तक भी कोई भी व्यक्ति इन विषयों पर बोला ही नहीं है। इन सारी चीज़ों से हमें क्या पता लगता है कि हमारे भारतवर्ष में हमारे संत समाज के प्रति, हिंदू समाज के प्रति और जो भी हिंदू समाज के प्रतीक हैं, जो उनके नेतृत्वकर्ता हैं, इन सब लोगों के प्रति इस तरीके का उदासीन माहौल पैदा कर दिया गया है कि उनके लिए कोई भी दो शब्द बोल ही ना पाए।
ऐसे समय में हिंदू को ये चाहिए था कि इस मामले को अधिक से अधिक उठाते, लोगों के बीच में पहुंचते, सरकार के पास पहुंचते, पुलिस थानों में पहुंचते और यहाँ पर उनको यह उद्वेलन पैदा करना चाहिए था कि अगर यति महाराज को कुछ भी होता है तो इसका परिणाम सही नहीं होगा। इसका परिणाम ना केवल किसी भी सरकार के हेतु बल्कि यह जो हमारा आपसी सहिष्णुता भरा समाज है इसके लिए भी यह हानिकारक सिद्ध हो सकता है। लेकिन अभी तक भी किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। आज मेरी यति स्वामी नरसिंहानंद सरस्वती जी से थोड़ी देर बात हुई, वो काफ़ी व्यस्त थे और वहीं पर मुझे इन सारी चीज़ों के विषय में पता लगा कि किस प्रकार से इस विजयवर्गीय नामधारी व्यक्ति ने पहले ही कासिफ की बहन से शादी करके अपने आप को इस्लाम में कन्वर्ट कर लिया था और अभी भी अपना जो नाम है वो हिंदू नाम बनाए हुए है और यहाँ तक कि उसने अंदर जा कर के ये भी झूठ बोल दिया कि मैं कासिफ को आर्य समाज ले जा कर के वहाँ पर इसकी घर वापसी कराने वाला था। यदि कासिफ की घर वापसी ही होनी थी और यदि विजयवर्गीय को अंदर ही आना था तो वो लोग अपना सही नाम बता करके भी आ सकते थे और इनके पास में जो कुछ भी सामान था, क्योंकि वो सारा का सारा संदिग्ध था, उसको बाहर ही रख भी सकते थे, वहीं के वहीं बता भी सकते थे। लेकिन जिस प्रकार से मंदिर की रेकी की गई, जिस प्रकार से स्वामी जी की पूरी टाइमिंग को उन्होंने फॉलो किया, जिस प्रकार से उन्होंने गेट पर बैठे हुए सुरक्षा तंत्र को पूरी तरीके से धता बताते हुए अंदर एंट्री ली, ये सारी तैयारियां इसी बात को हमें दर्शाती और बताती हैं कि यहाँ पर यति स्वामी जी की सुरक्षा में सेंध लगाते हुए एक बार फिर से उनकी हत्या का प्रयास करने की कोशिश की गई। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सभी के सभी इस बात को ध्यान दें और इस विषय पर हमें उच्चतम स्वर में आवाज़ उठाने की आवश्यकता है, क्योंकि हिंदू समाज के साथ में यही चीज़ें होती आई हैं कि उनके नेतृत्वकर्ताओं को चुन चुन करके ख़त्म कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया, खौफ बैठाया गया और इतना खौफ के आम जनता स्वयं ही भाग जाए, दौड़ जाए और वो धर्म के लिए लड़ने से पीछे हट जाए। ऐसी स्थिति में केवल रोने झिझाने से काम नहीं चलेगा, हमें आगे बढ़ करके अपने संतों, अपने नेतृत्वकर्ताओं की रक्षा हेतु आवाज़ उठानी ही पड़ेगी। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जन जागरूकता के लिए इस वीडियो को सभी तक अवश्य पहुंचाइए। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।